अगर बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीस वीडियो को जादा से जादा शेर करो, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, स्टार्ट करते हैं, कोशन नमबर सेकिंड का फोर्थ पार्ट, मीना वेंट टो ए बैंक टो विड्रो रुपीज 2,000, She asked the cashier to give her Rs. 50 and Rs. 100 on notes only, मीना got 25 notes in all, find how many notes of Rs. 50 and Rs. 100 she received, मीना देखू, आपके पास आप किसी बैंक में गए, आपने कितने पैसे निकलवाने थे बैंक से, 2,000 रुपीज आपने बैंक से निकलवाने थे, आपने cashier को बोला, कि मुझे क्या चाहिए, Rs. 50 और Rs. 100 के notes चाहिए, मुझे Rs. 50 और Rs. 100, आपने cashier को क्या कहा था, कि मुझे Rs. 50 और Rs. 100 के notes चाहिए, और total cashier ने आपको कितने notes दिये, 25 notes दिये, find how many notes of Rs. 50 and Rs. 100, ये कह रहे कि कितने notes आपके पास Rs. 50 के थे, और कितने notes आपके पास 100 के थे, अब जो चीज हमारे पास नहीं है, हमें नही पता, तो हम उसको क्या करते है, X और Y, क्या करते है, assume करते है, क्या करते है, इसको let कर लेते है, number of Rs. 50 notes भी, X, हमने क्या मान लिया, कि जो 50 rupees के notes है, वो कितने है, X, 100 rupees के notes कितने है, वो कितने है, हमारे पास Y, एक बात को ध्यान से समझना बच्चा है, जब हम notes, हमारे पास प कितने निकलवाए 2000 और टोटल नौट कितने मिले हमें 25 नौट कैसे मिले हमें 50 के और 100 के मिला कि हमें टोटल कितने नौट मिले है 25 अब ध्यां रखना जब नौट की बात होगी तो आपने इस साइड नौट लेना है जब रुपीज की बात होगी तो आपने इस साइड क्या ले अब आपके पास क्या है 25 नॉट्स टॉटल कितने है 25 एक्स और वाई दोनों को मिलाके बनेना आपके पास x plus में y equal to 2550 के not plus में 100 के not equal to not clear not equal to not होना चाहिए ये बात ध्यां रखना आप हमेशा बच्चे इसमें confused होते हैं देखिए अब यहाँ पर क्या आपके पास रुपीज यहाँ आपके पास कितने हैं रुपीज मैं आपको बोल दूँ कि 1 रुपे के आपने आपने क्या किया दस रुपे का एक x खरीद लिया दस रुपे का आपने number of nots कितने खरीदे x तो आप क्या करोगे जब आपके पास इधर रुपीज है और इधर नोट है दोनों को multiply करोगे तब ही तो हमारे पास कितना बनेगा रुपीज में convert होगा ध्यां रखना रुपीज अब 50 के not कितने है हमारे पास x तो टो कितने होंगे 50 multiply x और दूसरे 100 के not कितने है य तो हमारे दियान रखना रुपीज के लिए रुपीज लगाना है आपने और हमारे पर के लिए नोर्स लगाना है according to question अब स्टार्ट करते हैं पच्छी मीना वेंट टू ए बैंक टू विड्रो रुपीस 200 उसने कितने पैसे निकल वाई बैंक से 2000 है कितने है 2000 रुपीस उसने बैंक से निकल वाई तो कैसे निकल वाई होंगे 50x प्लस में 100y equal to 2000 equal to 2000 कैसे चो कि हमने क्या किया इसको भी रुपीस मे चेंज किया नंबर ओफ नॉट्स कितने थे x और कितने निकल वाने थे 50 के नॉट्स निकल वाने थे तो 50x 100 के नंबर ओफ नॉट्स कितने थे y तो टोटल कितना होंगे 100 multiply y 100 multiply y clear आपने जैसे आपने यह अगर आप 2 नॉट्स निकल वा तो कितना थे तो कितना हो जाएगा हमारे पास पैसे कितने हो जाएंगे आपके पास हमारे पास number ओफ नॉट्स कितने हैं x और हमारे निकल वाने किसने हैं 50 czyli x similarly 100 multiply y equal to 2000 ध्यान रखना बच्चो इधर भी रुपीस में कनवर्ट किया तो इधर भी हमारे पास पैसे थे तो इधर भी हमने पैसे में ही करना था इसको clear अब आगे question पड़ते हैं she asked the cashier to give her rupees 50 and rupees 100 knots only मीना got 25 knots in all total knots उसने कितने लिये 25 total knots कैसे होगा 50 के knots plus में 100 के knots equal to 25 यह number of knots हैं इधर भी number of knots है आपके पास clear equation number first equation number second देखिए अब हमने कौन से method apply करना है by elimination method using elimination method या by elimination method आप लिख सकते हो elimination method अगर आपके पास mention नहीं है तो आप कोई भी method apply कर सकते हो substitution भी elimination भी जो आपको easy लगे clear अगर आपको particular mention है कि आपने elimination method से करना है तो आपको तब elimination method से ही करना पड़ेगा देखिए हम क्या करेंगे दोनों में से हमें एक को equal करना होता है यह तो x वाली ट्रम को equal कर लीजी या y वाली ट्रम को equal कर लीजी पर हम इस case में क्या करेंगे अब x को करना चाहते हो इसके पस 50 है तो इसके पस 50 नहीं है तो क्या करेंगे multiply equation multiply equation 2 by 50 equation 2 किसे multiply किया 50 से 50 x plus 50 y 50 से करिए इसको 5, 1, 25, 0 clear यह equation number third solve subtract 3 from equation 3 from 1 equation 1 clear यह बच्चे equation है आपके पास from equation equation 1 देखें आपने simple करना है 50 x आपको लिखने में problem हाती है तो आप लिख सकते है solve the equation 1st and 3rd 50 x plus में 100 y equal to 2000 50 x plus में 50 y equal to cutting करते हैं माइनस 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 यह कितना हो जाए गए आपके पास 50 y equal to 0 5 आपके पास 9 में से 2 तो कितना है आपके पास 7 कितना है बच्चों आपके पास यहाँ पर कितना है 7 clear आगे करते हैं अभी continue करते हैं आगे देखिए 50 y equal to 750 y की value कैसे निकालेंगे multiply में है equal की side क्या हो जाएगा 750 divided by 50 आप हमेशे ऐसे कैंसर करिए 0 से 0 5 1s are 5 5 5s are 25 तो y की value कितनी आगे आपके पास 15 using this value in equation number using y equal to 15 in equation number first में कर लो या second में कर लो आपको यह देखना है कि easy कौन से आपके पास कौन सी equation easy है second easy है first में क्या आपको multiply करना पड़ेगा तो आप किस में कर सकते हो using y equal to 15 in equation number second x plus y equal to 25 x plus 15 equal to 25 x की value कितनी आगे 25 minus 15 x की value कितनी आगे पास बच्चो 10 तो हमारे पास देखो total कितने थे how many knots of rupees 50 rupees 50 के knots कितने थे हमारे पास 10 और 100 के knots कितने थे हमारे पास 15 यह था बच्चो आपका question number second का fourth part बच्चो आपका question number second बच्चो आपका ?